आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक CSC सेंटर चलाने के लिए शुरुआत में आपको कौन सा Printer, कौन सा Laptop और कौन सी Biometric device इस्तेमाल करनी चाहिए, या आपको नया Laptop या नया Printer और नई मॉर्फो कौन सी ख़रीदनी चाहिए। तो इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं। अगर आप एक नया CSC सेंटर शुरू करना चाहते हैं और आपके पास बजट है और आप चाहते हैं कि आपके पास आप एक नया Printer लें और आप एक नया Laptop लें और आप Biometric device लें, तो ये तीनों चीज़ें ऐसी हैं आपके कॉमन सर्विस सेंटर पर चलाने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट। इनके बिना आप CSC का कोई भी काम नहीं कर पाएंगे। Laptop या Printer और Biometric device, ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं आपके पास होनी। इससे आप सभी सर्विस का लाभ दे पाएंगे अपने कस्टमर को और Biometric device के द्वारा, और Printer और Laptop, ये सभी चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं CSC सेंटर चलाने के लिए। शुरुआत में आपको यही चीज़ें लेनी चाहिए। अगर आप नया CSC सेंटर ओपन करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि नया Laptop हो आपके पास, नई मॉर्फो हो और नया Printer हो, तो कौन सी लेनी चाहिए आपको, इस वीडियो में आपका कन्फ्यूजन दूर करने वाला हूं कि Printer कौन सा हो, Laptop कौन सा हो, Biometric device कौन सी हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो Printer की बात करें, यहाँ पर देखिए Printer है कैनन का पिक्समा जी दो हज़ार बारह all in one ink tank colour. तो कलर भी है ये Printer और ब्लैक भी है। कैनन का Printer है, मैं इसको यूज़ करता हूँ। इंक इसकी आपको ओरिजिनल अमेजोन से मिल जाएगी, आप अमेजोन से इसकी इंक ओरिजिनल मंगा सकते हैं। और इसका ये प्रिंट का देखिए यहाँ पर, और यहाँ पर ये Printer है, इसकी यहाँ पर वीडियो दी गई है और ये Printer है। प्राइस की बात करें तो जी दो हज़ार बारह देखिए यहाँ पर पंद्रह हज़ार सात सौ नब्बे रुपये, और यहाँ पर एक प्राइस है तेरह हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये। तो इन दोनों में से कोई भी Printer आप मंगा सकते हैं। और दूसरे Printer की बात करें तो यहाँ पर एक Printer है कैनन पिक्समा जी तीन हज़ार बीस। तो इसकी क्या खासियत है Printer की, देखिए ये वाईफाई वायरलेस Printer है। इसको आप मोबाइल से भी प्रिंट कर सकते हैं। आप चाहें Printer से कनेक्ट करके Laptop में उससे भी प्रिंट कर सकते हैं। आप चाहें तो मोबाइल से ही आप वाईफाई कनेक्ट करने के बाद में प्रिंट कर सकते हैं। मोबाइल में इसकी एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ती है, उसको आप प्रिंट कर सकते हैं डायरेक्ट मोबाइल से। तो यहाँ पर देखेंगे पिक्स, कैनन पिक्समा जी दो हज़ार बी सॉरी जी तीन हज़ार बीस N V all in one WiFi ink tank colour printer navy blue. Rating की बात करें तो यहाँ पर रेटिंग दी गई है फोर स्टार दिए गए हैं, जो कि काफ़ी बेहतरीन माने जाते हैं। और यहाँ पर इसकी जो प्राइस है वो है पंद्रह हज़ार नौ सौ उनचास। डिलीवरी इसकी फ्री है। सात सात दिनों के अंदर अंदर आपको ये स्पीड पोस्ट के द्वारा आपके घर पर पहुंचा दिया जाता है। तो ये भी एक बेहतरीन Printer हो सकता है आपके लिए। अगर आप नया Printer लेना चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप यही Printer परचेज़ करें। प्राइस है इसका पंद्रह हज़ार नौ सौ उनचास रुपये। इस Printer को लेने के बाद में आप देखिए यहाँ पर कलर प्रिंट भी कर सकते हैं और ब्लैक भी कर सकते हैं। यहाँ पर वाईफाई दिया गया है इसमें और आप वाईफाई से डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं। तो इस ये Printer भी आप ले सकते हैं, काफ़ी बेहतरीन वर्क करता है। एक Printer हमने एक कस्टमर के लिए मंगाया था जो कि काफ़ी बेहतरीन इस्तेमाल हो रहा है और काफ़ी बेहतरीन कलर फ़ोटो कॉपी निकालता है। फ़ोटो भी आप निकाल सकते हैं फ़ोटो शीट पर। तो यहाँ पर देखेंगे आप about this item, ink tank connectivity, WiFi print solution, अड़तालीस सौ प्लस बारह सौ D P I, scan resolution छः सौ प्लस बारह सौ डी पी आई में स्कैन करता है। तो काफ़ी बेहतरीन है ये बारह सौ डी पी आई। तो इसका भी Printer को आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप Printer लेना ही चाहते हैं तो आप ये वाला Printer ले सकते हैं। मॉर्फो की बात करें तो यहाँ पर है Biometric device जो मैं यूज़ करता हूँ, मॉर्फो की Biometric device ई थ्री। मैं खुद इसको यूज़ करता हूँ। दो साल पहले मैंने इसको पैंतीस सौ रुपये में परचेज़ किया था, लेकिन अब इसका प्राइस है चार हज़ार आठ सौ पैंतीस। तो ये बहुत ही बेहतरीन मॉर्फो अगर CSc सेंटर आप चलाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आगे भी आपको कोई प्रॉब्लम ना आए CSc सेंटर को लेकर के, आप सभी सर्विस में इस सिर्फ एक डिवाइस को इस्तेमाल करें। स्पाइस मनी हो, CSc सेंटर हो या कोई और सर्विस हो, उसमें आप सिर्फ इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। एक ही मॉर्फो से सारे काम आप कर सकते हैं, तो कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली। इस मैं जो भरोसा करता हूँ वो मॉर्फो पर ही भरोसा करता हूँ, जो Biometric device है। इसको आप इस्तेमाल करने के लिए इसको आप ले सकते हैं, इसका यूज़ कर सकते हैं। बाकी बात करते हैं Laptop की। तो Laptop अगर आप चाहें तो पुराना सेकंड हैंड किसी से ले सकते हैं, दस पंद्रह हज़ार का Laptop आपके लिए आ जाएगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप उसमें एडिटिंग वगैरह, कोरल ड्रा, फोटोशॉप और साइज़ कम करना या बड़े बड़े जो हैवी सॉफ्टवेयर हैं फोटोशॉप वगैरह वो भी चला सकें, तो इसके लिए आपको देखिए लेनोवो आइडियापैड आई थ्री ले लेना चाहिए। इसमें आप काफ़ी अच्छे तरीके से एडिटिंग वगैरह कर सकते हैं नॉर्मल। और यहाँ पर जो सॉफ्टवेयर होते हैं जो CSC में आप चलाते हैं, काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर होते हैं, उनको भी आसानी से इस्तेमाल कर पाएंगे। तो आई थ्री पंद्रह पॉइंट सिक्स एफ एच डी और यहाँ पर एट जी बी और पाँच सौ बारह G B S H D window eleven office दो हज़ार इक्कीस, टू ईयर वारंटी है और इसका जो वज़न है वन पॉइंट सात सौ के जी है। तो इसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये Laptop बेस्ट Laptop है, इसमें आपको काफ़ी जो है कुछ मिल जाता है और जो CSC का काम है आपका वो रुकने वाला नहीं है। और CSC के अलावा आप एडिटिंग वगैरह भी इस Laptop से कर सकते हैं, जो कि मैं इस्तेमाल करता हूँ। ये सारी चीज़ें मैंने आपको वो बताई हैं जो मैं खुद इस्तेमाल करता हूँ और अभी तक CSC को लेकर के या किसी सर्विस को लेकर के ना तो Biometric device में कोई प्रॉब्लम हुई है और ना ही हमारे Printer में और ना ही हमारे इस Laptop में। तो ये तीनों चीज़ें आप ले सकते हैं। अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सेकंड हैंड Laptop आपको कितने तक का और कौन सा लेना चाहिए और Printer आपको सेकंड हैंड कौन सा लेना चाहिए और Biometric device आपको सेकंड हैंड लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। सारी बातें हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे आपको। अगर आपका बजट बहुत कम है और आप चाहते हैं कि पंद्रह सा पंद्रह या बीस हज़ार रुपये में आपका कॉमन सर्विस सेंटर खुल जाए मैं CSC I D के, तो नेक्स्ट वीडियो हम उसके ऊपर ही बनाएंगे।